मैं उस परमातमा सावन करपाल दे चरना विच निंशकार करदे हैं जिनन निर्सा नुआवदा जैश्करन दा अपनी याद विच बेठन दा मौका दिनता है ते उना दी ही द्या है जेड़े अपाज उना दी याद विच हर रोज अकठे हुने है सानु पता है कल जो दा जवाना है ते उना दी महान करपा है जेड़े अपाज उना दी याद विच बेठे है ने ताजिदा जीवदा जो ख्याल है दुनिया जो बड़ा फैल चुक्या है किते किसे वास्ते इतनी टैम है कि मैं जाकि सत्संग देंदर समा पतीत करा सो मैं अर्ज करता है कि इसी सत्संग रिच क्यों बैठे है क्यों रोज-रोज ओने है एदा कार्ण एही है किसी रोज-रोज गुरबाणी सुन दे है कि साड़े अंदर भी ओस प्रभू प्रमात्मा दा प्यार जाग पे और साड़े पुलड मननो आवदियां गल्तियां दा पता लग जावे क्योंकि सत्संग दे अंदर सानु साड़ियां गल्तियां दा पता लग दा है साड़ी तेकी काथ मकमल हुंदी है माराज जी कहिंदे हुंदे सी सत्संग पजन्धी वाड है जिना लोकाने पजन्सिम्रन करना है उनना वास्ते सत्संग भी बड़ा जरूरी हुंदा है सो मैं देखदा है ऐसा मारा सावन दे जवाने विजवी देखिया माराज करपाल दे जवाने जवी अज भी मैं देखदा है के मर्दा दी निस्बत इस्तरिया और ता जादे कमाई वालिया हुनिया हन क्योंकि एना दे अंदर प्यार दा जजवा लगन दा जजवा जो है वो ज़ादे हुंदा है ज़द बीनिया तो उना दियान पवसुन दे है दिल बड़ा खुश हुंदा है जेडे असीर ओज रोज सत संग बिचे होने है कोई आवदी तरकी नहीं देख देगे उना नू खुदी आवदे अंदर चाती मार लेनी चाहिए दिया है के साड़े अंदर ऐसा केड़ा नुक्स है सादू एस कहाणी तो अच्छी तरह पता लग जाएगा जो हुजूर माराज आम ससंग दे अंदर सुनव देशन के एक महाजन हर रोज सत संग दे विचे जानदा हुनदा सीगा काफी टैम उसनू ससंग दे अंदर जानदा मौका मिलदा रहनदा एक दिन उस दा लड़का कहने लग गया पता जी तुसी हर रोज जानने हो मैं नू भी अजाज़े देओ मैं भी ससंग अंदर जाया माँ सुन दे अंदर सबसानों निम्रता सखाइडिये पर्मात्मा याचा है के हार एक दे अंदर आत्मा है चै द्रख्ट है चै पशू हैचै पंची है चै अनसान है तो साइलए फर्ज बन्दा है कि आत्मा उते रहम करना ओ leurका इंग नू पकड़ लेया इया जद करे आया, ओना दी दुकान दे उपर एक गव आके फुश खान लग पी आटाई या दाना, देल चे ख्याल आया कि साड़े बहुत सारा तन प्रमातमान दिता है, बड़ा ब्याईदा पैसा होंदा है, बोर भी साड़े कोड़े मूरी बहुत सारी है, अगर ए ग्रीव जान कैन लगया, के अन्य द्यान्या, तैनु पता नी, तेरे सामणे गव है, ओ, दाणा खा रही है, आठा खा रही है, तू हुटानी रही है, तैनु दिखनी रही, ओ लड़का प्यार वेची कैन लगया, पिता जी, अपने कितना ब्याजाउंदा है, कितना अपने कुल पैसा है एक गरीव जानवर जे थोड़ा बहुता खा जाएगा तो की फर्क पेंदा है अगर समुंदर देंदरों चिड़ी चुंच पहलेगी तो कोई समुंदर कट्णता नहीं लगयागा ओकेर लगया तु एहे जियां कथा कहाणियां या गल्लां कितों सिक के आया है ओकेर लगया मैं आज ससंग दे विच गया सी उत्थी इस्सीत रामा हात्मा ने दस्यासी के हरे कंदर आत्मा है उस्ते रहम करना चाहिएगा है ओकेर लगया मैंनो तीज साल हो गई जे मैं एहे जियां गल्लां पले बन के लिए आया करदा ते अजनू आ मैं कार शेद सारा कुशी उजाड़ दन्दा तूरे तनपदार तकास नू देखता सो एहे जी अगला नू उत्थी शड़े आईदा हुन्दा तो ती चाड़के मैं करे आजना है अगे वास्ते पहला ता जाई ना जे जावे ता उत्थी अगला उत्थी शड़े आई निया हन्द एक कहाणी है जड़ी हजूर सुनाओ दें उन्दे सी बड़ी अच्छी साड़े ते ये टुख़दी है असी सासंग सुन दे हैं प्रेम प्यार ना ओने भी हैं अगर साड़े विच प्यार ना होवे तो असी सासंग विच क्यों आईए गुरू ने प्रमात्माने साड़े ते द्या करके साड़ा एस पासे नू चुकाओ कर देता साड़े कर्मा दे अंदर एस संगदा जो और जान है एवी बाकी दे कर्मा दी तरहां दुख सुख दी तरहां लिख देता तो आउदे ऐसी बड़े ही प्रेम प्यार ना है शर्दा नाड़ है अगर शर्दा ना होवे ऐसी किस तरह इन्ने ने लंबे सत्स समंद्रा तो पार तो आ सकते हैं लेकन जद आउने हैं तो ऐसी शरारत सानु माने सार्दे अंद्रो समझा दन्दा है के वही ऐथूनिया ऐथे शड़ जानिया हाण सो प्यारेओं सार्दे जड़े पाप है सार्दे जड़े गुनाहन उन्ना दा सानु नचा चड़या होया है उन्ना दा ही सानु गलवा चड़या होया है सार्दे उपर बहुत मोटा पड़दा उन्ना पापां अपरातां दा ही चड़या होया है असी नाम दी तरफ नियां कि अगर से संग सुन दे हैं उसनू साड़ा मन सब को सुन सुना के सिर्फ फेर दिन्दा है नएक कहाणी अपने जीवन काल दी दहदा होना है क्योंकि मैं फर्ष्ट ब्रिगेड फर्ष्ट प्ट्याड़े दे अंदर आर्मी दे अंदर अटेच सी नेरी अपरेटर दी ड्यूटी सी गी तो जद कशिमीर दे अंदर हिंदोस्तान दी पहली लड़ाई होई है मैंनु उप्ट सेवा करन दा मौका मिलेया प्रमात्मा ने साड़े उते बड़ी पारी दिया होई जानी नुकसान काफी होया लेकन जित साड़े नसीब होई हिंदोस्तान दे उस वकत दे अफसराने काफी साड़ी पल्टर नू अनाम देता और जिस दिन जित होई उस दिन काफी पैसा जो भी सदा वास्ते उस आर्मी विच जवान होण गे उस दिन नू नू मनाओं दे है काफी अफसर वारों भी होते शामल हुंदे है तो कैन दा पाप साड़े डगडरा ने कई ऐसे अलाज कीते जिनना दे सारे पेट छिननी हो चुके सन बुरी तरा गानदे बराश्ट वाज के जखनी हो चुके सन ओना नू बचाया और डगडर जिगदी सिंग सिवल सर्जन अच्छा सिगा जाद से किश्मीर दे अंदरों एदर दाखल होए तो सानू पहला ता पठाण को अट अंदर ओथों दी पबलक ने काफी प्यार दखाया चापाणी भी इंतियाम कीता अंबर सर्दी जो सिखांदी कमेटी है उना ने भी सानू बहुत जादे प्यार दखाया साड़े अफसरानू सिरोप आउवी दित्ते जो आना नू काफी चापाणी दा अच्छा अरेनिमेंट कीता सीगा ज्याद से स्टेट रियास्त पठेड़े अंदर आए उस वकत काफी खुशिया मनान्या गिन्या अठ नौ दन मठ्यान्या आम पबलक नू भी शैरी लोकाने वांटियां क्योंकि सारा इंतियाम उत्थों भी शैरी जनतादा सिगा के साड़े बहादर ज्वान साड़ी पहली जित करके आये हैं सो राजे ने याद वेंदर सिंग ने खुशी दे अंदर नकलिये बलाए तो बड़े मशूर नकलिये मसीव आड़े पंजाब वे चहर्ण ओ आम तौरते राजे महाराजयां दे सदेते जांदे रहें देजिए तो औस विले उनना ने एक नकल कड़ी वो एसी के फ्रश्ट पृट्यादे एक जवान दा आप्रेशन दमागदा कीता लेकन वो जे रड़क्टर सी गा क्योंकि बड़ो कावल सी गा उन्हे उपरेशन करके उदा दमाग वो जवान दा पौना पुल गया उदे सेर नू खोपर नू तोपे लादते चले आ गया कोई महीने दो महीने तो उन्हों समझाई के फलाने नंबर दा जवान सी जीदे मैं दमाग दा उपरेशन कीता सी गा उप किस तरह कम करदा हूगा दमाग तो दा इत्थे रह गया है तो उस ड़क्टर ने फोन कीता उप जवान नू बे प्यारया मैं तेरा दमाग पौना तब पौल गया तो उप आके अपना दमाग पाल जा मैंनू अपसोस है के आप किस तरह केड़ी सूज बूजना आप दे आर्मी विज़ कम करदा है ख्वानू पता है उसने की जवाब दिता हूँ एसी गा के जी मैं फश्ट फिट्याडे अंदर सर्वस करदा है मैंनू दमाग दी कोई लोड नी केंदा पाबो दा एसी गा बीजे अच्छा दमाग हुंदा ते जी मैं होर पल्टना उत्थू पजयाई ने असलना अपने अथ्यार सिट के ते ए पठेले अले भी पजयाऊंदे क्योंके लड़दा बहादर वो ही आदनी है जित प्रापत वो ही करदा है के जिड़ा तमाग नू नू जो हारादा हिस्सा है उसनू एक पास से अलग करदे ले तो जित ताड़े पास से नू अगे रखदा है सो साड़े वे ओस पठेले ते सपाण्या दी तरह हालत यह है के सचे पाथशा जे दमाग हुंदा तो उसी पहला ताण सानी जामेजी के होंदे सानू एक ते कौन तेथो विशोड के रखदा तो एस वास्ते हुंटा सानू चाहिदा है के आवदे दमाग नू साप करिये सुथरा करिये एदे वेच जो गंद बीशे बकारां दा परया होया है एस नू कट के एक पासे रखदेगे जिस तरह मैं दस्या सी के सपाई ओह ही लड़ सकता है के जिड़ा दमाग दे अंदर जित वाले हिसे नू के रखदा है सो ससंगेनों भी एना पाँज दुश्मना दे होते जित प्रापत भी सोचना चाहिदा है कदे भी हार मन के सानू एस मदान वेच नहीं निकलना चाहिदा गुरू नानक देव जी भी माराज केंदे है के बेशक ओ बढ़िया परवल तागता हान पंजे लेकन साड़ी पिठ हुटे सूर्मा बहादर गुरू है सानू ने शबत उन्दे नाल लैस कीता है आप कैण लगे के ससंगी इस तरह अंदर जाके तीसरे तिलते एस मत्थे दे साड़े सुपूल अंदर ए अखाड़ा है जित्थे के इन्ना दी स्थूल गंड है इन्ना पंजा जवाना दी तो इस तरह जाके उतर दे है जिस तरह मल पहलवान लोग अखाड़े अंदर जाके उतर दे है कोई भी पहलवान अखाड़े दे अंदर हार मन नवास देनी जानदागा जद तक ओहो जित प्राप्त नी कर लेंदागा सो हमेशा ओ एही मत के चलता है कि ओ बंदा की है सो ससंगीनों भी जदो व्यासते बैठता है ओसनों भी ऐसा ही मन एक पहलवान दी तरह एक सपाई दी तरह बढ़ा लणा चाहिदा है कि मैं जिरूरे नते जित प्राप्त करूँगा अपने गुरू दी द्या प्राप्त करूँगा सो जद कोई भी ससंगी अंदर थोड़ा जावी तीसरे तलती एक आगर हुंदा है गुरू ओ ने हुंदागा कि जड़े दो लवश दस के आव दा प्ला शड़ा जावी नई प्यारेो गुरू सदा ही हर मंजलते सेवक दे नाड है जित्थे वी ओ कट कोई दुरगम काटी यंदी है उत्थे उ संभाल करदा है तो गुरू नान ने कहिंदे बेशक व पंज जवान है मल्ला दी तरह कुल्ण वास्ते ओ मार्न वास्ते यंदे है नेते पंज जवान गुर्थापी दिती कंड़ जीओ ओदर गुरू वे आवदे शेशनू पिठते हाथ रखदा है ओदी फते करऊंदा है जित करऊंदा है सच्ची गल एई है कि गुरू ओही कहा सकता है जेड़ा इना पंजादे नाड सेव कुनू लड़ावे गुरू गुबिंद सिंग ने क्या सी सवा लख से एक लड़ाऊं तभी गुरू गुबिंद सिंग नाम कहाऊं सवा लख साड़े प्राणा दे अंदर पढ़के तिशली कर लो हारे किंद्री दी तागत बड़ी जवर दस हजार हाथी दी लिखी होई है पच्ची हजार हाथी दी तागत कल्य मन दी लिखी होई है एस सवा लख हो गया तो गुरू जेड़ा है वो एस सवा लख ताकत दे नाड लड़ाएगा तादियो सूर्मा गुरु कहुंदा है और लड़ोंदा है जो अंदर जान दे है उन्ना नूँ पता है के गुरु बेंच सिंग दा ये शारा केड़े पासे सीगा सब महातमा दी जो बाणी है ऐसी पड़ दे है वो सब अंदर दी तरफी सन मुशारा कर दी है है तो इस वास्तिया प्यार ना करेंदे है कि असी जो कुछ सुन दे है इस नूपले बन के लिए जाना है इस ते अमल करना है मोटे जे साथे अंदर एब हुंदे है जो साथ मन तकेन अड़ करूंदा है काम क्रोद लो मोहंकार दी जिर्गे सो अगर अटिये एक अटब एक ससंग दे विच शड़िगे तो दूसरे दे विच असी दूसरा छड सक दे है 55 से शंगां दे विच असी कामयाब हो सकते हैं महाराज सावन केंदे हुंदे सीगे संतन दा अभ्यास ये नी के कोलू दे बैल दी तरना सारी जिंदगी तुसी गोडे अगड़ाउं दे रों सचयाई तह ये हुंदी है के तुसी उना दी दसी होई जूती पे पूरा पूरा अमल करो जो डगटर द्वाई देर लग आओ भी और यूजवी करो साथी हालत ये है के द्वाई ताषी प्रेम प्यारना लेओने है बमारी भी दूर करोनी चाओने है लेकुनों लेक्नों लेयाके आले विच रख दने है और द्वाई आले विच ये बमार बिष्टरे विच है डगटर दे जुम्हें दोश कड़ अगर द्वाई सानू किसे एरे गेरे ने दिती होए तो फैदा ना करे पूरे सत्गुरुदा नाम दिता प्यों ने सानू फैदा करेगा जो लोक जो प्रेमी आत्मा पजने व्यास कर दिया हन उनना तुसे पुछ के देख लो कि उनना दी की हालत हुं दी है किस तरह आप इस जदो मिल दे है प्रेम प्यार ना चाहे उपच्छम दे है चाहे पूर्ब दे है उनना दी उची चड़ाई नो सुनके दिल गदगद हो जन्दा है सो एस वास्ते सानू भी चाहिदा है जो कुछ महात्मा दस दे है उस नो सुनिए समझिए फिर उस ते अमल करिए सो थ्वाड़े अगे स्वामी जी माराईदा चोटा यह शब्द रखे जन्दा है दोर न सुन बड़ा है गुरू और नाम पाक्ती बचन उन्नीवां शबत तेरवां सार बचन पन्ना एक सो उननजा गुर केहें जागत सब अंदा कोई गैना कट की संदा गुर केहें जागत सब अंदा कोई गैना कट की संदा उन जाता से संदा महात्मा निया प्यारियां मिठियां बाणियां पड़ते हैं वो दो हुरानता हुने ही है के महात्मा सानु अंदे क्यों पेंदे है असी कांगे साड़े अखा हन असी दुनिया नू साफ देख दे है संद केंदे है तुसी ठंडे दिल ना सोचो ए जेड़े अखा हन बार देखने वाल गया ए भी बजाते खुद रोच नहीं या सूर्ज दे आसरे बाहर देख दिया या चंदरमा दे या सतारे दे या बीजली दे या लेंप दे आसरे देख दिया हन जित्थे पंजेश यह चीजा ना हून तुसी कदे अंदेरे अंदर बहुत सारे कराम जैसे भी हुंदे है वड़के देखा हुएगा जद दिने किते बहुत सारा अंदेरी आजावे बदल ऐसे काले आजान जद के रात पैजन दी है तो एकहा कामनी दीचा जादे है यह स्था अंदेरे चैखा कामनी दीचा तो अंदर ऐसी किस तरह जा सकते है जो कुछ महात्मा केंदे आज और बी सच केंदे है कुँ उन्हाने देखया है गुरु नानक देब जी माराज के अंदे से ना आक्ये, जिन मुख लोयने ना है के अंदे ओना नो चिन नो कर्मा मताबट बाहार खाने मिलिया अंदे से नानका जो खसमों कुथे जाहे असलिए अधे कौन है, जिना दे अंदर परमात्मा है वो उसनों देखनी सकतेगे वोदी अवाजनों सुननी सकतेगे तैज दू वड़ा होर अना काउन है तुलसी साव कहन दे हाई कट में सूजित नहीं लानत ऐसी जंद तुलसी ये संसार को प्यामोदिया बेंद वो कहन दे के ऐसी जंदिगी दा संसार वे चाउन दा की फैदा होया वही वो प्यारा प्रीतम अंदर है वो उसनों देखनी सकतेगे महात्मा चतरदास जो परमात्मा सावन दा सेव कसी का वो अपनी कवता देंदर लिखता है जेडे केंदे है रब है नी वेच कसूर उन ना दे किसे डग्टर दे पाँ जाके क्यों नहीं अख बढ़ांदे तो केंदे अंदे सी सावन अख बढ़ांवास दी आया ये अख दा डग्टर है जिस तरह बाहर साठी आख होते मोट ये आजंदा है पढ़ांदा है अगर असी एने किसे ना चगड़ दे पिर ये के जेड़ एक दफा अख ते पढ़ांदा आ गया है खेड़ा ऐसा डग्टर है के जेड़ा वो पढ़दा दूर कर देगा असी आजदे तक्नीकी जगदे अंदर वग्यान के जो गदे अंदर रह रहे हैं देख रहे हैं ज़स साथे ना ऐससे कोई कटना कट दी है कोई चिटा मोटिया बगएरा काला मोटिया आ जानदा है ज़सी जल्दी वो डग्टर दी सेवा प्राप्ट कर दे हैं असे फिर संसारन देख लेने हैं यह है कि संसारी मसाल लेकन जो अंदर ली अक है जेडियों से नूर और प्रकाश प्रमात्मा नों देख दी है तो संत महात्मा ओस दे डग्टर है जद बाहर दी अक बढ़ोन वाले असे सच समिदे हैं बाहर ता फीश देनी पेंदी है और करदा कारोबार शड़ के कुछ दिन सानु हस्पतार्च वी रणा पेंदा है सो संत महात्मा ता साथो ओस अक दा अंदर ली अक दा पढ़दा दूर करन वास्ते तो कोई मौवजा नहीं मंग देगे बनके बगैर पैसयां तो बगैर किसे साड़े उते असान करे तो वो साड़ी सेवा करते है लेकन साड़ा पोलड मन फेर भी अतवार नहीं करदागा इस वास्ते आप प्यारना कहन देए फेर ओ ये भी नहीं कहन दा कि तुसी नेरे हस्पिताल वेच आपने बाल बच्चे शड़ के रहना शुरू करो नहीं वो कहिंदा है कि तुसी आपो अपने करानू जाओ जो तंदे थ्वानू थ्वाडे कर्मा मताबक मिले है जो फर्ग थ्वानू कर्मा मताबक मिले है पतनी दे, पती दे, बाल बच्चेयां दे, ओना नों भी जाके आवदा पूरा करो, यह दा एक बहुत कैर है, कैर पुना है, असी शादी करा लेने है, बच्चे पैदा हुंदे है, या पतनी ना अनबन हुंदी है, तो मर्द कबरा के घर चड़न दी सोचता है, या औरत कर असला हल हुंदा है, कोई शानती हुंदी है, नई, पहला तो भी जादे, ओपर ही शान हुंदा है, क्यों मान जेड़ा है, यह बड़ा इमज़े स्टेट है, यह साड़ा एव खुद भी दस्दन दा कि तेरे जी एव है, बाहर जाके कहन दा है, तो गल्ती कीती, पतनी आया, कहरबार शड़े आया, कई दफा साड़े देखन वे चौंदा है, के ओही प्रेमी कारणू पहला नवी पद्दी हालत कराके ओह करे आजन दा है, दुनिया जा कहरवाले, जा समाज वाले उस दा मखावल अड़ंदे है, के इतना चिरे डेरे अंदर है, इतना चिरे बा आज देखे दी की हालत है, सो एस वास्ते संत महात्मा गुरु हर्चन देव जी माराज केंदेया, वहां कूत्रांग, पिच्छा फेर न मोहडड़ा, नानक सिज्वेहा, बहर न होसी जनवड़ा, ओकैल लगे जद पगती मार्ग दे अंदर, तुसी पै रख लिया है, फिर अगे सच खंड पहुंचन दी त्यारी करो, पहुंचन दी हिमत करो, पशाहा ना मुड़ो, ए ना कोश कैद करो, के जी मन नहीं बैठन देंदा, सचे पाश्या नों किसे ने किहा, के जी मैनू मन नहीं बैठन देंदा, परेशान करदा है, तो महाराज केंदे हो की करे? जदो आव दी टूटी बज़हूंदा है, OUT दे मालक दा हुकम बज़हूंदा है, ठ्वाड़ा भी तरम बननना है, फर्च बननना है, के जो कम ठ्वानों ठ्वाड़े मालक दे गुरू ने दिता है, तुसी भी उसमन इमानदारी न करो भी। सो एस वास्ति आप केंदे है बड़े प्यार नाड स्वामी जी महाराज केंदे है गुरु कहे जगत सब अंदा कोई गहे ना कठकी संदा तसी हरान जिरूर हुने है लेकन महात्मा जो कहा हुए है ओ भी गल्प निगा कुर कहें जगत सब अंदा कोई गहे ना कठकी संदा बार मुख पर मी सारी अंतर मुख शब्द ना तारी असी बाहर जाने है प्रमात्मा अंदर वो दी खोज असी बाहर कर दे है प्यारे ओ मैं दस्दा होना है कि मैंनू पहली जिंदगी दे अंदर ओस मालक दी पकती दा प्रमात्मा दी पकती दा बड़ा ही शौक सीगा ये अंदरे अंदर ही गुज जड रही सी कि जिसनू बजाउन दी खातर मैंनू काफी समाजाच जाना दा मुखा मिलिया है मैं एवी दस्दा होना है कि मैं इस तरह दा बाहर नहीं फिरता सीगा बीकितो किस तो पैसा मांके खाले आके तो रोटी मांके खाली ऐसा नहीं सीगा हजूर सचे पाशे द्याना जिते पैदा होए सी सार गई सहूलता संग हाँ उनना लोका ना मैंनू एस वास्ते रहना पेंदा सीगा जड़े पलूए कपड़ा मारे अदासी संग अदासिया ना काफी टैम रहा हैं और निर्मले ना काफी टैम रहा हैं मेरे दिल चेसी भी एना कुले बहुत कुछ है यह तूनिया तो पहुंदे है जल तारा लोग कर दे है पड़ पढ़ाईज सारा दन लगे हुए है कारबार च्छटी फिर दे है क्योंके साड़ा जीवन जेड़ा है पहला ऐसे था तो ही शुरू होंदा है ओ वक्त ऐसा सी पंजाब दे अंदर जदों के सिरी चंद काफी पंजाब वेचे जोर सीगा और सिरी चंदी ही संपर्दा जादे उतसे कम कर दी सिरी चंद गुरु नानक देव जीदा सहव जादा सिगा जिसनों शंकरदा अवतार केंदे है जिसको ले दो शबदा पेद सिगा और उसने गुरु नानक तो शबदा पेद नहीं लिया उन्हें अब नाशीम उन्हें तो पेद लिया सिगा बेशक अज ओ उदासी लोग कताबा अंदर बड़ा डट के परचार कर दे है के गुरु नानक जी दे पुतर जिड़े सन ओस पुतर सन लेकन सिख अतियास दे अंदर जो कुछ ओस वक्त दे वाके सन के किस तरह उना ने गुरु अंगत देव नाड़ पाई लेने दे नाड़ खिर ना की ती किस तरह अंत समय गुरु नानक दे पास और तो चिजग दे रहे वो सारा कुछ सिख अतियास विच वी दर्ज है मैंनू इस सारा कुछ ओपटना सीने पसीने सुननू मिली क्योंके जो बाबा अबोलक दास बाबा बिशन दास दा गुरु सुई उस नू सिरी चंतो दो शबदा पेद मिलिया सिगा उस ने एक सोचाली साल संसार वेच रैन वसेरा कीता तो बाबा बिशन दास नू बाबे अमोलक दास दो शबदा पेद सी बाबा बिशन दास ने वी काफी लंबी उमपर संसार दे अंदर पोगी औरे दोने हस्तियां काफी अच्छे कराने वेच पैदा हुझया हन् उनना दना चे नाबा स्टेट जो सी अंगरे जान दे राज वेच काफी मिशूर सी तो बाबा बिशन दास ओस खानदानि वेच दास तो मेरा कहन दा पाव के मैं अपनी जिंदगी बनाओन वास्ते बहुत सारे समाजां विच गया लेकन बहुत सारे जद कमियां देखियां अंतर मुख को यह व्यास नहीं करदा सी तो मैं एक परकार दी तरह पाजन अठके फिर बाबा विशंदास को ले योणा लेकन बड़े एक ख्रोड दी तरह करड़े महात्मा संड वो कमी बात करदे संड और आम तोरते उनने मेनू वजाए प्यार दी ताड़नाई दिती लेकन ए जो मन सीगा पता ने उननने क्यों द्या कीती क्यों इसनू अंदर उनना ने बन के रख्या मारा सावन केंदे सी के कमार बारों तथा पड़दा है कडेनू कड़दा है अंदर हाथ रखदा है एही हाल के संटानदी है जदो मेरे ते ताड़ पंदी मार पंदी तो मैं अपने करमा नूही कोस्ता सी क्योंके गुरबाणी दे अंदर मैं काफी शर्दा रखदा सी पड़दा सी बचार्दा सी गा उर दे अंदर था था लिखिया हुंदा है कि पूरे पाग होन ते संताना मलाप होंदा है अगर ओदू पूरे पाग साड़े साथ दें ते संत साड़े ते मिरबान होंदे है तो दिल चे ख्याल होंदा से कि मेरे ते मिरबान कद होंगे मेरे चैसे की नुक्स है मेरी ऐसी हालत क्यों है फिर में ये भी दस्दा होना है कि असी लोग आम सेवा पौने हैं लंगर वास्ती तो संत साड़ा अंसला फजाई कर दे हैं तनबाद कर दे हैं असी खुश हुनने हैं लेकन बाबा विशन दास्दा मेरे साथ उल्टी सलूक सीगा पहली तो ए बास सी के पाँच रपए ओ जवाने विच्छ मैनों खर्चन वास्ते दे सीगे मेरी आर्मी अंदर पिछों भी हो कई गुपत प्रेमी पे यह दिन दे के जाके देखो किते ओ तलंगया विच्छ जवाना विच्छ रेंदा है मता किते कुछ खान पीने लग जावी तो जद मैं जादे खटी करके लेओनी तो ओना ने थपड मारने नय है आवदी जाती जिन्द की दास्ता होना है के सेवा वी पौणी थपड वी खाने फिर ओस पिंड़ दे अंदर जित्थे बाबा विच्छ दासरिन दे सीगे साथे काफी रिष्टेदार सी के जड़े काफी बुरा मनों दे सी लेकन मेरे मन ने कदे भी एक मैल ना लें दी के ऐसा क्यों है मैं केंदा सा नहीं कोई कसूर है कोई पाप है जद लट जान के ठीक हो जाएगा तो जद मैं तूनिया तपाके उना दे पास गया तो सब्सक्राइब बाबा विशंदास केंड लगे क्यों भई कोई ठीकिया मैं खाजी कलपना अगे नो वदी है तो केंड लगे कि अगनी ता अंदर पहला है तेरे बहुत जड़ रही है कि ये अग नेगी काम दी कि कुरो दी अगनी पहिनी अगता बाहर किसे चलजी नहीं जिननी अंदर अंसान ते जड़ रही है खोर अगर तैंपिंडास डाले आता उधे नड़ की फरक पह गया समझाई तो केंड अपाब मेरा इतना ही है कि असी बाहर तक कर्म कर दे हैं बार मिखी तक हो जाने हैं लेकर जिस प्यारे दी तलाश विचे सी बाहर फिर दे हैं ओ अंदर है जद महात्मा सानु तार दे है के भई तो आप दे अंदर जाओ ओ अंदर बैठा है तो आड़ी इनतिजार विच बैठा है उन सानु माने अंदरिया दे येर चड़ी है जिस तरा बखार वाले दा मूँ दा जो जैका है वो कड़वा हुंदा है ओ दे अग्याप मिश्री करिए हलांके मिश्री ता मिठी है लेकन उकेंदा परे लेजो कड़वी है ऐसा आपा देख दे है ये ही हालत है साड़े अंदर सोनदा प्रेम भी हुंदा है अंदे भी है लेकन जद महातमा साड़े उत्ते साड़े नुक्स दुसना चोंदे है पागणा जी भी हुना दी बचन दी पार्थ सेंदा है ने तासी कहने ये ऐसा क्यों कहन दे है सो इस वास्ते आप प्यारना कहन दे है कि मैं उस महातमा नूं मैंनो गुरू पंच शबदा पहदी मिलिया कुल बालक प्रमातमा मिलिया लेकन मैं उस नूं पोल नहीं सकया मेरे दिलवेचा जोना दी इसे वास्ते एजित है कि उन्हा ने एह जिंदगी दी नीम डाली द्रियादे अंदर कौन पैरन सिखता है जिन्वी शौक होदा है जिड़ा डुबन तो गोते खान तो डरनी डर्दा नीगा इससे तरह संत मद्दे अंदर भी ओही कामयाब होंदा है कि जिड़ा जिन्व अंदरो शौक है अगर शौक है तो सादा मलाब ओ प्रमात्मा देवते ओ जरूर रह्रेम करता है मेरबान है किसे पूरे गुरू ना मलाब करूंदा है महराजी के इन दिन दे से पुखे नू रोटी प्यासे नू पाणी को दर जा सूला जरूर मिल दी है हाँ बई पाहर मुख परमी सारी अंतर मुख शाब्द ना तारी मन जगत पोग रास बंधा नित करे करम बस तंदा आप करेंड़े मन दुनिया दे खटे मिठे चट पटे स्वादा मेंचे लगया होया है और इस वाद चखण वास्ते इंद्रियां दा सहारा लेंदा है सानू पता ही है के अखा दी इंद्री देख के की कीनी साथो करा लेंदी कन्नादी इंद्री किस तरह कैसे कैसे रागाते सानू ले जन्दी है तो कीनी अनसान तो पापकरादंदी इस से तरह जवान दी इंद्री जड़ी है एवी बहुत कोई साथो आए पापकरादंदी है जिंद्गी विच बहुत सारे जीवते स्वादू मिल दे है उन्हादी हालत देख के हासा भी आउंदा है के जेड़ा खाणा साथी निगादी अंदर काफी अच्छा आउंदा है वो जान देदेगा लेकन खाएगा नी मैं सुनी बात नहीं करतागा मेरी जिंद्गी जी कही प्रेमी ऐसे मिल जन्दे है के जेड़े जान दी कोई प्रवा नी करते लेकन उन्हान ने माड़ा खाणा नी माड़े दा ए नी के होर लोग माड़ा ने बिमाड़ाई खान दे हैं, ऐसे सारे अच्छा खाने हैं, लेकन उन्ना दा जो मन है, किन्नी चंगी चीजों न दे के रख दियो, वो नुक्सकड़ी इकड़ी जाएगा, अगर गोबीदी डाल है, ऊच भी नुक्सकड़ेगा, के बनाता वाइदा कार मेरे मध्य मार्या? अगर बेंगन बनाते, और फिर नुक्सकड़ेगा एगरमीदा कार की बना दता है? आलू बनाते फिर भी नुक्सकड़ेगा, जो मर्जी सबजी तुसी बना देऊ. तो मैं थोड़े पास उबराय साथ भी बेठे है तो दस्दा होना है कि जो तर्म चंद मारा सावन सिंग दा नाम लेवा मैंनू पहली मुलाकात मिली मेरियोद नड़ होई उसने गंगा नगर वैसे साथ हो काफी दूर पेंदा है उसने सुनया कि एक महात्मा ने थे जमीन लई है मांजुवास दे अंदर ओ दफैरे बड़ी गर्मी दे अंदर जद के राजस्तान अंदर जाना बड़ा मुश्कल सी ओ पहुंचिया तुर्के जद गया मेरे पास कुछ आदमी बैठे सी के ओसने अंचक सच्चा आदमी जो है वो स्वाल अंचकी कर देंदा है बिना फ्रेव तो करता है मैंनों आदा सादू है के स्वादू है मैं हसके किया के दोना जो भी कोई नी ना सादू ते ना स्वादू वादा एदा मतलब मैं कहें भी सादू मैं सुनेया है बाबा सावन सिंग तो विजद आत्मा तो तिन्ने पड़ दे लाके दसमें द्वार चे पार ब्रेम चे पहुंचे ते ओ सच्चा सादू बन जाना है मेरे को यो रस्ता ही है नहीं कहां मेरे को ता रस्ता हो तो एक कमंजल नीचे दा है तो स्वादू मैं उन्हों बड़े प्यारना क्या कि तू हर रोज मेरे को बैठके देख ला है मैं सब तो पहला था अक्खा मीज के पमेव ताक्त मेनु दिसी नीमा उदा त्यान जिरूर तर दे वही तेरा देता मैं खाना है तो मैं कदे नी देखिया बैए मेरे खाने वेचे नून कम है जा जादे है ए तुसी जड़ा मेरा खाना मनोंदा ए इसनू पूछलो के मैं नू मौका नी कदे देता मैं ना सादू ना स्वादू तो शैद उबराय साब नू ए गल सुनके हासा भी होंदा होंदा सी बैए स्वादू रोज संत केंदे है भी स्वादू भी है क्योंके जैसा बंदे दा आवदा ख्याल है वैसा ही दूसरे नू समीदा है लेकन मालगदी मौज एदी जिन्दगी चेक प्रेमिये ने खुद ही देख लिया उस ने जान दी कोई प्रवा नी की ती चली जाये ते कोई बात नी गी पर खाणा नी खाणागा क्योंके मेरे प्रसंद नी हुन देल देवेचे कपराट भी उठे चाड़े गुर्मेल जावे वार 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 उसनू क्योंके जादो हो तांग हुंदा सी दुखी हुंदा सी कई दन दा पुखा तो थ्वानू पता एक अनसान दा बच्चा उखा हुंदा है ये जावे मैं भी नू का भी तुसी मिंती कर लो ना सुबह मैं अबराय साब नू बलाया मैं कहाँ जी तुसी यूँ करो एक कर्म रोग ता है नी गा ये फेर कजिता पमे संसार छट जे हुण संसार भी नहीं छटेगा तो तुह नू ये दे करें छटेया गुर्मेल ने जीब त्यार की ती छटणवास ते गए ज़द गंगा नगरों पहुंचिया उथे मन पसंद चटपठा खाना देखया तो उथे यो खाके चंगा पला हो गया जल मैं बंगलावर उसनों मिलिया तो वो बड़ा खुश होया मैंनु आदा जी मैं थ्वाड़ी गल्दी वड़ी कदर करता है जेड़ी तुसी मैंनों तुर लगे नू केंदे सनवी एक कर्म रोग ता नहीं अपने ही रोग है तो ये थ्वाड़ा बड़ा सच्चा सी वो कर्म रोग वाके ही नहीं सिगा उन तुसी देख लो कि स्वाडू जिड़े है वो कित्छों तक जान दी बाजी लादन दे है तुसी किते वस्तार ना सुड़ना है क्योंकि मैं तो छुटा करके धारता है किते अबराई साब नों पूछ लिए की ऐसे मौके मिल दे है प् रस है एक जिनना नों पहे जन्दा है वो बड़ी बड़ी दूर्णग जन्दे है तो बाकी इंदर गया दे स्वाड जो साड़े ना कर दे है वो सारे देख दे है तो मन जगत पोगरास बंधा नित करे करम बस तंदा फस मरे काले के फंधा अब हुआ जीवयत गंदा भूण आप प्यारना केंदे हैं कि काल दे होर भी बड़े फंदे हैं क्योंकि शुरूर विच्छ काल पगवान ने किबीर सह्म ने अपने अनराग सागर विच्छ वस्तार पूर्वग लिखे हैं के सत्तर जोग एक दफा वो सत पुर्षिदी पगवी की थी चौड जोग एक दफा एवी गुरू नानक देव जी माराज केंदे के असी गुपत तौर्थे एक मोठा जान दाजा दस्दे हैं हो सकता इससे जादे भी उसने तपच्छा करी होए गुपते बुझे जोगची तारे और जिसने इतना मेंत करके पगती करके रूहा मंग्या हन जिसने मेंत करके खेती बीजी है प्यारे हो ओ किस तरह मिरगा नूँ जा प्राय डंगरा नूँ खान देवेगा जा जानवरा नूँ खान देवेगा ओ उस भी संभाल करेगा जब तु पहला तनमान्द पिंजरा त्यार किता। पूत्र प्रेतां दी जूनी वेची जानने है देवी देवत्यां दी जूनी वेच जानने है तो उत्तेवी सुक्षम तान और मन्दा पिंजरा है। नाल मन लादता मन्दी ड्यूटी ये है कि कोई भी आत्मा अंधर ना जावे गुरु पगत ना करना पाए। अनेका किसम दे तंदे ये दे गल्प मड़ दे। तो हुण जीव एना फंदे आनू खुदी ये ही त्यार करदा है। जो सी कर्म करदे हैं ये साड़े खुद फंदे है। चंगे कर्म भी साड़े फंदे हैं माडे भी फंदे हैं। अगर अच्छे कर्म करदे हैं तो साड़ा विस्तरा चौंपडी जो उठाके महले विच लालेने हैं। हाथ जो चाड़ू कटके हुकूमत आजन्दी है। वद्त वद्त सी स्वर्गा पकॉंठा में जनने हैं। इस सब पोग जीन यहां। जद उन्हा पुन्हा दा खत्म हो जान्दा है साब खताब सानुए संसार वे जरूरा पेंदा है। यह जरूर है कि देवी देवत्यां दे मंड़नू शटके जा संसार वे चोने हैं अनसान दा जामा मिलदा है। तो ज्यादा से खूत प्रेद दे नरकां देवी चोने हैं ते उसी अनसान दे जामेच नहीं जा सकतेगे। फिर चुरासी लख जीया जिन पोगत्म तो बाद एक कवारी उसानु फिर मौका देंदा अनसान दे जामेचा। अगर एदे विच नाम मिल गया गुरू मिल गया बेड़ा पार है तो नहीं तब फिर चुरासी दे चकर है। गुरू अरजिन देव जी केंदे हैं लख चुरासी जोन सवाई मानस को प्रव दीप विड़े आई। इस पौड़ी ते जोर नार चुकें सो आए जाय दुख पाएंदा। आमएद। अस्मरे काल के फंगा अब हुआ जीव यत गंदा गुर कैनित समझाई। करे कोज शब्द कट जाई। संत महातमा सान हर रोज मिठियां और प्यारियां हर किसम दिया मसालां दे के साड़न। दुनिया जो कट के अंदर दी तरफ ले जाना चांदे हैं। गुर के हैं नित समझाई कर शोब्द। कोई अपनी गर्ज नहीं छुपी हुई। गुर के हैं नित समझाई कर कोज शब्द कट जाई। जे सुने न गुर के बैना कस खुलें ही एके नैना। भुणा प्यारना केंदे हैं जद महात्मा के अपदेश कर दे हैं इस सुन वास्ते तियार नहीं गा। भुणा अंदर लिए अखा के में खुलन अंदर ले कान के में खुलन। जद सुन वास्ते तियार नहीं गुरु नानक दियसी हिश्ट्री पड़ दे हैं और जिस पेंडवेच जान देसं लोग पहला एटा वटे मार देसं के एचंगी मत नी दिन्दा लोकां दी मत बगारदा है एक कराया है। कसुर्दे अलाके अंदर उन्ना नू एक पेंड़ दे लोकां ने रात ना कटन दिती कोड़ी दी कुठी आज रात कटी। बेश्चा को कोड़ी दा कोड़ दूर होया। एससे तरह बाकी दे संतां दी असी हिश्ट्री पड़ दे हैं। गुरु अर्जिन देव जी माराज नू गैर मनुकी तसी हे दते गए। ओना दे सिर्वेच गर्म रेता पाया। उब्र दी देग विच बठा देता, कार काट ओना दा, ओस वक्कत दी हिकूमत ने लुट लेया। तवा नू पताया के हाथ दे उते के चंगाडा भी टेक जावे। नेडे अग दे हुन्ने किन्ना सेख है। ओस मालक दे प्यारे नू जवर दस अग जड़ा के उते पठादता तवी दे। दरता सार्यान भी हुन्दा है। महात्मा ने की कसूर करया वई। फिर अप्सोस ना करना है पेंदा एस सब कुश तरम दे ठेके दरा ने ओस प्रमात्मा दे नामते ही कीता। सो एस वास्तिया प्यार ना केंदे है सानु मन इंद्रियां दी यहर चड़ी है काल ने जीवान उबहकाया हुया है के इना दी गल नू सुनो ना। ये सुने न गुर के बैना कस खुलें ही एके नैना बिर ला कोई जीव अधिकारी कोटन में कोई जो पजनराम को पावा है जग में उत्तमकडिये विरले के इके। माराज कर पाल केंदे हुंदे सचयाईदा बी नासनी हुंदा बिरले बिरले जीव हान जो गुरु दे बचना नू अपनी खुराक बना लेंदे हैं अपनी टेक बना लेंदे अपना सहारा बना लेंदे हैं उसते पूरा पूरा अमल कर दे हैं बेरला कोई जीव अधिकारी गुर बचन करी आधारी जो बचन समारे गुर के मन फंद लगावे चल के जद कोई प्रेमी ससांगना प्यार सची दिलो करना चौंदा है गुरु ना करना चौंदा है एत जर्वा है तो मन फिर अपने फंद अपना चल खेड़दा है उन बखाद दा कई दफ़ा क्योंकि ए मन दे बड़े तोके हंदे है कोई महात्मा शैर गया उत्थे हलवाई दी दुकान सी उत्थे खड़ा सी उनने मन दी तर्फ शैरा कीता कि तेरे बड़े ही खेल देखे है एक हाणी जुर्मा राय सनोंदे हंदे कि तेरे बड़े खेल देखे है कोई थोड़ा बहुता ता चुटकला सना दखा तो उसने जड़ी शैत जट वेजदा सी का वो उंगली फड़के दीवारते लादेती मक्खी एक्खां बंद करके वो सैत नों चट्रन लगी शवकाली ने किया कि मेरी खुराख है उसने मक्खी नों निगल लेया बाणिये दी बिल्ली रखी होई सी बिल्ली ने शवकाली नों अपने काबू कर लेया खागी जो जीनीदार आया सी शैद ले कि वेचन ओदे पास एक पालया होया कुत्ता सी कुत्ते ने उस बिल्ली नों खा लेया और बाणिये दे जिड़े नोकर जाकर संड उनना ने जट दा कुता मार देता तो जट नों गुसा आया कि मैं कुता बड़ा उखा पालया सी बाणिये नों गुसा सी कि मैं बिल्ली मसा पाली सी गी हुण बाणिये दे नाड नोकर जाकर जट दे नाड होर हो थे लोक सोदा लेना ऐसी गांक संड खूब हो थे गुत्म गुत्ते होये खून बैठा और सानु पता साथ में श्डौन वाले भी आई यंदे या सारे बैठे तो एक स्केंट में दी किसे ने नी सोचया भी की होया तो मन कहना महात्मन देख यह मेरे खेल है यह मेरे तोके है ममूली बात तो मैं ऐसा कुछ करा दना है जो बचन समारे गुर के मन भंदल लगावे चल के जोंत्यों कर जीव भुलावे काले अपने खेल खेलावे जिस तरह भी एदा दा पे चले उस तरह यह है उससे खेल वे चलादना है जदो कोई ससंगी ससंगे जाना चांदा है गुरु पगदी करना चांदा है तो मन दे करे स्यापा पैजन दा है कि ए आत्मा ए निकल के ने जाएगी ओ भी अपनी पूरी तागत लेके ससंगी दे उदाले हो जन दा है जेओं तेओं कार जीव पुलावे काल अपने खेल खेलावे गुर पागत न करने पावे बहो पांत उपाध लगावे कभी मितर होए परमावे कभी बैरी बन तमकावे करेता है मितर बन के अंदरों वकी इदी तरह कहनदा है आज अग मिठा अगला किन डिठा के शैद मौत भी लोकां वास्ते है मेरे वास्तेदा शिराबाक बाबा हन मैं नूगड़ा किसे ने पुछना है मैं जो मर्जी करां कदेता मितर बन के ऐसी अंगला करता है असी उससे बेंड विच मंदे आखे लग जनने हैं गुरु पक्ती शट दने हैं कभी मितर होए परमावे कभी बैरी बन तम कावे कभी रोगन माए जुमावे कदे कोई ना कोई देही नू रोग लग दा है ते बहाना कड़के अगे कर दा है देखो जी जी तंदरुस्त होँआ मैं फेरता अव्यास करां भॉरन संतां को ले अरज करता है माराजी मैं तो बेठेया नहीं जन्दा दस वही जदो तु तंदरुस्त है उदो किना के बैठता से हैं उदों भी रही जी कहत रहीं के जी मन नहीं बेठें देंदा दी मन परेशान करता है जदो बिमार हो गया होर बहाना कर लिया कभी रोगन माहे चुमावे नाना बिद जाल बिचावे शबदारस लेन ना पावे जों जीव सदा दुख पावे से जीव दुखी आया जूनिया दे विच्चों दुखी चले जन्दा है शबदारस सानु कित्थे मिलदा है जदसी फेले ख्यालनु सिंबर्ण दे जिरिगे अखां पिछे लिवने हैं उस आवाज नों पकड़ दे हैं आत्मा दे उप्रों स्थोर सोक्षम कार्म पिन्ने पड़ दे लाके दसने दुखार पारबरे मिज़ पहुं जान्दे हैं गुरु से प्यारना केंदे है अम्रत रास सत गुरु चुआया दसने द्वार परगट होया आया ओथे गुरु अम्रत परया होया पहला लग के सेवक दी इंतजार विच है जन्मा जन्मातरां दे जिड़े दुख है उत्थे समापत हो जन्दे है ना उत्थे मन्दा पंदा है ना उत्थे तन्दा पिंजरा है उत्थे शान्ती है लेंग पेद भी उत्थे नहीं ना औरद ना मरद ना उत्थे अमरीकन दा सवाल है ना हिंदुस तानी दा सवाल है उत्थे आत्मा है येनु सोझी समझें धिया मेरा ये कोई प्रमात्मा है मैं किस दे दिवासी है? शाब्दारस लेन ना पावे यों जीव सदा दुख पावे गोर मेहर करे जिस जन पर सुबचे शाब्द तुन सुन कर जीदे ते भी संत तो द्या हमेशे ही कर दे है ओना द्या दा आंग है उकदे भी छड़ दे निगे सुआल तो साथे द्या लेन दा है मैं दहदा हमना जो शुरू जो मैं अमरीका गया सबनु यही संदेश दिता कि प्यारे हो पच्ची साल ओकोल मालक जो अनसान दे तन वे चाया जिसनू अपन संत कुरपाल खेंदे सी गे ओ दोनी हथी दात लटांदा रहा ओदे कनियों कोई कमी नी सी साड़े जैसे बरतन बने जैसे असी अदकारी बने वैसी वैसी वस्तु ओ साड़े अंदर डाल गया है हुण जैसी ओस वकत कोई ओस तो वस्तु प्रापत द्या दी नहीं करी जा द्या दित्ती असी ओस नू रोड दिता या कदर ना कीती ते ओस महान गुरू दा कसूर नहींगा ओ अजवी साड़े दिया करदा है जैसी पहला पुलगे वकत तो खुंजगे है तो सानू अज होश ओनी जैदी है अज ता सानू उस दियादा पला फढ़ लणा जैदा है संत सद गुरू संसार छड़के किदरे नी जान दे उस शब्द रूप हमेशा साड़े साथ है गुरू मर्दा निगा मरे गुरू दि बला ओ सदा ही जयंदा है नाव मौत देश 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 विच जयंदा है गुरू नान केंदे जन परोपकारी आए जीया दान दे पगदी लेन हर सो लेन मलाए वो आवदी आत्मा दान देश है इससे वास्ते संता दान सब दाना तो उच्चा दान है किसे नो आवदी जिंदगी देदेने कोई ममूली खेल नहीं ऐसा साड़े सत्गुरू दान सी का आवदी जिंदगी भी यो साड़े उत्तों दी निशावर कर गए है सो इस वास्ते अगर असी पहला पुल गए है तो अज्री वो तागत है गान वी उसे तागत ने रहना है गुरू नान केंदे है सत्गुरू मेरा सदा सदा ना आवना जाए ओ अब नाशी पुर्ष है हर जा रह समाए ना ता शिश्दी दे थे रहनी है ना गुरू दी ना शिश्दी दे है एदा स्रूप आत्मा है गुरू दा स्रूप शब्द है किबीर सहीव केंदे है सत्गुर किया गुरू करया है दे का सत्गुर जीना ना है लख चरासी तार में फिर फिर गोते खा है असी देनों गुरु बना के पकड़ के बैठ जाने है संत कहने थोड़ा असली गुरु शब्द है जो थोड़ा अंदर बला रहा है दे अगर ना अंदी तो असी अंदर दा पेजना प्राप्ट कर सकते दे दी भी बड़ी वड़ी आई है गुरु नानक ने किया मैं देख देख न रज्ञा गुर्सद गुरु देखा देरु भी वो कहने दे मैं देख देख के राज़दा निगा क्योंकि ये दे दे अंदर ओ मालक बैठा पर तक है जो सानु प्यार ना समझोंदा है सो ये सवास्तिया आप कहने लगे जड़ो अंदर सत्कुरु नुप पर्गड़ कर लिया तो बाहर असे उदा तनवाते तोरते जाके ओँ ही बाहर कदर करेगा जड़ा अंदर जानदा है जड़ा अंदर मिलदा है लेकन असी इत्थे आके बोल जानने है और आर्स कर लेने है तो इस वास्तिया आप प्यार ना केंदे है कौन बचदा है जो अंदर शब्दनू रोज सुनदा है आवाजनू रोज सुनदा है सिम्रने की जिरिया है एले ख्यालो अकठा करना मकसद शब्द तो नहें जद तक किसी पूरा सिम्रन करके अक्षा पिछे आके अकागर नहीं शब्दी वाज आएगी लेकर नू खिचेगी नहीं क्योंकि जिस चीज नू खिचना है वो ता कदे पुत्रां तियांदे रस विचे फिर दी है कदे कौमा मजबा दे ख्यालां विचे डूबी फिर दी है कदे बिशे बकारां दे अंदर मन पसाई फिर दा है सो जो सारे ख् जलते एक आगर हुने है उपरो शब्द होंदा है और नोख चलेंदा है मैं मसाल दना होना है को शब्द दी अंदर इस तरह कशिश हुंदी है जैस तरह अजगर सब ये सुनों सी इच्छा तारी भी बोल दे है वो बैठा अरेंदा है वो कदे भी कोई शकार मारन वास्ते और दागा ओदे अंदर कशिश हुंदी है मैगनेट दी तरह खिच हुंदी है जद कोई ओदा शकार ओदी मार वे चौंदा है वो अपने आप ही खिचया ओदे मुंवे चले जन्दा है इससे तरह जद साड़ी आत्मा यक्सू होके अकठी होके वो शब्द रेंज वे चा ज जन्द ही है शब्द आपने आप ही मला लेंदा है जी गोर मेहर करें जिस जानें पर सो बचे शब्द तुन सुन कर तब गहे शब्द रस जांची फिर जले न जग की आंची सब बात लगी अब कांची गोरे पागत मिली अब सांची सब बात लगी अब कांची गोरे पागत मिली अब सांची रादा स्वामी की लीनी शालनी सो जीव लगे पातरनी सांची अब गात लगी अब गहे शांची सब बात लगी अब कांची झाल झाल